सो नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है CONIC SECTION. CONIC SECTION जैसे हम पिछला चैप्टर पढ़ के आए थे स्ट्रेट लाइन, उसमें हमारे पास इक्वेशंस थी, लाइन की इक्वेशन थी और हमारे पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस, पैरेलल डिस्टेंस, वो इस तरीके से वैल्यूज आती थी। इसमें हमारे पास क्या आएंगी, अलग अलग टाइप्स की फिगर्स आएंगी, जैसे पैराबोला हो गया, स्ट्रेट लाइन होगी, सर्कल हो गया, ये सब की हम क्या निकालेंगे, हम अपनी इक्वेशंस निकालेंगे और वो कार्टेशियन प्लेन में किस तरीके से यूज करते हैं वो हम इस चैप्टर में चेकआउट करने वाले हैं। देखो CONIC SECTION में सबसे पहले आप हमारे पास आता है सर्कल। सर्कल आपको पता है एक सर्कल है, उसका जो सेंटर है वो हमने एच के से, एच के मतलब उसके क्या है कोऑर्डिनेट्स हैं, और जो उसकी रेडियस है वो आर है, और जो रेडियस में सरकमफ्रेंस पर जो पॉइंट है वो एक्स वाई हमारा पॉइंट आता है। तो हम अगर हम इक्वेशन ऑफ सर्कल लिखना चाहें तो वो किसके इक्वल आती है, वो आती है एक्स माइनस का एच प्लस का वाई माइनस के का whole square is equal to R square के इक्वल आती है। ये हमारे पास क्या आ गई, इक्वेशन ऑफ सर्कल आ गई। अब बात करते हैं equation of circle whose centre is zero zero. अगर सेंटर जीरो जीरो तो वहां पर x square plus y square is equal to R square की वैल्यू इक्वल आएगी। नेक्स्ट फॉर्म, नेक्स्ट चीज आती है general form of the equation of, equation of circle. Means एक जो जनरल फॉर्म है जो कि आपको इतनी ज्यादा यूज नहीं करनी पड़ेगी, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूं जो जनरल फॉर्म होती है ज्यादातर आप जो फर्स्ट वाली है यही आप यूज करोगे। मींस एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस का वाई माइनस के का whole square is equal to R square. यहां पर जो जनरल फॉर्म होती है वो होती है x square plus y square plus two g x plus का टू एफ वाई प्लस का सी इज इक्वल टू जीरो। ये एक जनरल फॉर्म है, ये आपको अगर एग्जामिनेशन में दी हुई है तो उसको आप कंपेयर करोगे अपनी जी एफ सी वैल्यू से, और जी एफ की, जी एफ सी इन तीनों की वैल्यू से आप क्या निकालोगे, सेंटर निकालोगे और रेडियस निकालोगे। फिर आप अपनी क्या बनाओगे, इक्वेशन ऑफ सर्कल बनाओगे, जो कि जी एफ सी की वैल्यू किसके इक्वल होती है। मान लो आपने इसकी इक्वेशन को कंपेयर करके आपने जी एफ सी की वैल्यू निकाल ली तो वहां पर जो सेंटर ऑफ सर्कल होगा वो माइनस जी माइनस का एफ के इक्वल होगा, ये कोऑर्डिनेट्स हैं, और रेडियस किसके, किसके इक्वल होगी, under root g square plus f square minus का सी स्क्वायर के इक्वल हमारी ये आएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैराबोला। देखो पैराबोला कुछ इस तरीके से हमारे पास फिगर बनती है, तो उसमें हमारे पास क्या होते हैं, एक बेसिकली फोर टाइप्स के पैराबोला हो गए, एक तो वाई एक्सिस में, एक हमारा जेड एक्सिस में, एक प्लस में, और एक हमारा क्या होगा माइनस में हो गया। जो पैराबोला की जो इक्वेशन होती है वो होती है y square is equal to four a x हमारी वैल्यू आती है। अब इसमें देखो आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान आपको ये चीजें रखनी है, vertex, focus, equation of directrix, आपका लोटस रेक्टम और लेटस रेक्टम, और साथ साथ आपकी एक्सिस, ये आपको चार, चार पांच चीजें याद रखनी है। अब देखो यहाँ पर मैंने टेबल बना रखा है, तो सबसे पहले आपका हो गया एक्स एक्सिस वाला, फिर आपका क्या हो गया नेगेटिव एक्स एक्सिस वाला, और फिर आपका हो गया वाई एक्सिस वाला, और फिर अपना नेगेटिव वाई एक्सिस वाला। सबसे पहले जो वर्टेक्स आती है, सबकी जो वर्टेक्स होगी वो जीरो जीरो होगी, क्योंकि वो सेंटर से मींस जो ओरिजिन है उससे पास होके जा रहा है। फोकस, फोकस का मतलब क्या होता है, सिंपल जो आपका पॉइंट होता है, मींस जो पैराबोला है उसका जो सेंटर पॉइंट होता है उसको हम बोलते हैं फोकस, जो कि हमारे पास फर्स्ट वाले केस में क्या आएगा, एस ए जीरो आया था, और फिर माइनस का ए जीरो और जीरो ए एंड हमारे पास जीरो माइनस का ए। मींस जो वाई एक्सिस वाला होता है सिंपल, जो एक्स वाली साइड बनता है, जैसे मतलब फिगर में इसको चीज़ को फिगर में आप और अच्छे से समझ सकते हो। जैसे साइड में फिगर बनी हुई है तो जैसे ये हमारे पास एक्स एक्सिस साइड वाला हो गया तो यहाँ पर जो एस की वैल्यू, फोकस की वैल्यू है वो क्या है, एस, मतलब जो एस है एक तरह से फोकस, वो ए जीरो हमारी वैल्यू आती है। ऐसी आता है equation of directrix. Equation of directrix का मतलब है जो हमारे पास एक्स की वैल्यू है, मीन्स वो कितने दूर है सेंटर से, एक्स, एक्स एक्सिस से, और साथ साथ हमारा ए पॉइंट, ए पॉइंट हमारा हो गया जो हम जहां पर हमारे क्या बनता था, फोकस बनता था, उन दोनों की जो इक्वेशन है एक्स प्लस का ए, वो उसकी किसके इक्वल आती है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स के इक्वल आती है। नेक्स्ट आता है लेटस रेक्टम। लेटस रेक्टम सबका फोर ए के इक्वल होता है, मीन्स एक तरीके से जितना भी वो उसका सेंटर ओरिजिन से जितना उसका सेंटर दूर है, एक तरीके फोकस दूर है, उन सब का अगर फोर टाइम्स कर दे तो वो हमारे पास किसके इक्वल आएगा, लेटस रेक्टम के इक्वल आएगा। नेक्स्ट आता है एक्सिस। एक्सिस में जैसे अगर y square is equal to four a equation है तो वो किस, वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ है, और y square is equal to minus का फोर ए एक्स है तो वो नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ है। और अगर x square is equal to four a y है तो वो क्या, वो, वो जो पैराबोला वो किस तरफ बनेगा, वो पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ बनेगा। और अगर एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए वाई, ये आपके पास इक्वेशन दी हुई है, तो उसका जो पैराबोला बनेगा वो नेगेटिव वाई एक्सिस की तरफ बनेगा। इस तरीके से आप पता लगा सकते हो इक्वेशन की हेल्प से पैराबोला किस एक्सिस में है और कहां पर ये सारी आपकी वैल्यू क्या निकाल सकते हो, निकाल सकते हो। एक यहां पर पॉइंट आता है इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी का मतलब होता है दो चीजों का रेशियो होता है, P S upon P M. P S आपका क्या हो गया, जो आपकी एक्स वाई आपका कोई भी पॉइंट है और जो आपका फोकस पॉइंट है उन दोनों का डिस्टेंस, और साथ साथ पी एम आपका हो गया एक तरीके से उसका नेगेटिव वाली एक्स एक्सिस में वैल्यू। तो उन दोनों का अगर आप क्या करो रेशो निकाल दो तो आपकी क्या आएगी, इसेंट्रिसिटी के इक्वल आएगी। नेक्स्ट आपकी जो फिगर आती है वो आती है आपकी इलिप्स। इलिप्स का मतलब क्या होता है, सिंपली आपका एक स्फेरिकल फॉर्म हो गया लेकिन वो ओवल शेप में होता है, उसको हम बोलते हैं इलिप्स। इस तरीके से आपको इसको डिफाइन भी कर सकते हो। इलिप्स में देखो आप क्या कर सकते हो, इलिप्स भी दो टाइप के हैं, एक तो हमारा एक्स एक्सिस में हो गया, एक सिंपली हो गया हमारा वाई एक्सिस में। मीन सिंपल एक्स वाई तो नहीं बोलते हम, यहाँ पर बोलते हैं एक तो हॉरिजॉन्टल होता है, एक हमारे पास क्या होता है वर्टिकल होता है। ये सब मैंने आपको वहां पर वैल्यू दे रखी है, जैसे ए और बी पॉइंट आते हैं, ए, ए के जो हमारे पास पॉइंट आएंगे वो ए जीरो, बी के पॉइंट है हमारे ए और बी, ए डैश के पॉइंट है माइनस का ए जीरो और बी के हमारे पॉइंट आगे जीरो और माइनस का बी। इसी तरीके से इसमें भी सब कुछ आता है, हमारा फोकस आता है, हमारा इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स आता है, ये सब कुछ हमारे रिलेशन आते हैं। जो हमारी इसकी जनरल इक्वेशन होती है वो होती है x square by a square plus का y square plus b square is equal to one, अगर हमारा क्या हो ए बी से ग्रेटर हो। और अगर हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाए ए बी से क्या हो, मतलब यहाँ इस केस में बी क्या हो ग्रेटर हो ए से, तो सिंपल क्या हो जाएगा x square plus a square plus y square upon b square is equal to one के इक्वल हो जाता है अगर आपका क्या हो बी बड़ा हो। अब देखो यहाँ पर आपको चीजें क्या कैसे कैसे याद रखनी है वो ये आता है, मैंने दोनों की इक्वेशन लिख रखी है, एक तो हमारा एक्सिस, एक्सिस वाला, एक वाई एक्सिस वाला। इसमें दोनों में अगर हमारा ए बड़ा है तो मेजर एक्सिस ए होगी, अगर वाई बी बड़ा है तो मेजर एक्सिस क्या होगी वाई होगी, और माइनर तो मतलब उसका उल्टा। पॉइंट ऑफ वर्टेक्स, वर्टेक्स के पॉइंट क्या होंगे, अगर वो अगर ए बड़ा है तो प्लस माइनस ए जीरो, अगर बी बड़ा है तो जीरो प्लस माइनस का बी, ये हमारे कोऑर्डिनेट्स आते हैं। ऐसी फोकस, फोकस कहाँ पर होता है? फोकस जो आपका ए एक्स एक्सिस वाला इलिप्स होता है उसका फोकस होता है plus minus A into eccentricity zero वाला होता है एंड सी जीरो भी, सी मतलब हमारा सेंटर वाला। इस तरीके से आपके फोकस आ जाते हैं। लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस कैसे निकाल सकते हो? फर्स्ट वाले की टू, टू ए होगा और सेकंड वाले का मीन्स अगर वो वाई एक्सिस वाला है तो टू बी आपका फॉर्मूला होगा। ऐसी माइनर एक्सिस का माइनर एक्सिस में रेसिप्रो वाइस वर्सा हो जाएगा। अगर वाई एक्स एक्सिस में है तो टू की टू बी होगा और अगर वो वाई एक्सिस में है तो आपका क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है equation of directrix. X axis वाले की इक्वेशन होती है x equal to plus minus का ए अपॉन ई, ई हमारा इसेंट्रिसिटी पॉइंट हो गया, और वाई एक्सिस वाले की होगी y equal to plus minus b upon a, means a x वाले में ए यूज होता है और वाई वाले में आपका बेसिकली बी यूज होता है। इसेंट्रिसिटी कैसे निकाल सकते हो? E is equal to C by A से निकाल सकते हो, और सी किसके इक्वल होता है? Root A square plus B A square minus का बी स्क्वायर के इक्वल होता है, उस सब का रूट। नेक्स्ट आता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, वो किसके इक्वल होती है? Two B square by A in the case of x axis ellipse और two A square B in the case of Y, Y axis ellipse. ये सब आप फॉर्मूले आप क्या कर सकते हो। वैसे इसमें कुछ इतना ज़्यादा मतलब कि याद करना और इतना ज़्यादा डीपली समझने का भी नहीं है, दो तीन बार पढ़ोगे, एक मुश्किल से दो तीन क्वेश्चन करोगे आपके क्या अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये सब चीज रिलेटेड आती है हमारे पास रिलेटेड टू इलिप्स और उसकी सारी इक्वेशन होगी एक्स एक्सिस और वाला और वाई एक्सिस वाला। आगे बात करते हैं हाइपरबोला। हाइपरबोला की जो इक्वेशन होती है वो होती है x square plus x square upon A square plus y, y square by B square is equal to one, अगर ए बी से बड़ा हुआ है। हाइपरबोला दिखने में कुछ इस तरीके से होता है, और अगर बी ए से बड़ा है तो वहां पर बीच में क्या आ जाएगा, नेगेटिव साइन आ जाता है, और जो वाई वाला है वो पहलू वैल्यू आगे लिखते हैं, मीन्स लिखेंगे कैसे, y square upon A square minus का x square by B square is equal to one के इक्वल आएगा। बाकी सब कुछ जितनी भी चीजें हैं, major axis, minor axis, point of vertex, focus, जितनी भी सारी चीजें हैं वो सब कुछ जैसे इलिप्स में होती थी उसी तरीके से हमारी होती है। इस तरीके से हमारे पास चैप्टर आता है CONIC SECTION, पहले सर्कल, फिर पैराबोला, फिर हाइपरबोला और फिर हमारे पास इलिप्स। ये चारों आपके क्या होते हैं, चारों एग्जामिनेशन में किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, आपको एक जनरल इक्वेशन दे देंगे, उसमें से आपको फोकस निकालना है कंपेयर करके, या फिर आपको इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स निकालनी है, इसेंट्रिसिटी निकालनी है, और आपको लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, वो इस तरीके से छोटे छोटे पॉइंट आपसे क्या लेता है, पूछ लेता है, या फिर आपसे इक्वेशन ड्राइव करा लेता है। इस तरीके से चैप्टर में क्वेश्चन आएंगे। ये सब आ जाता है आपका रिलेटेड टू CONIC SECTION।